तो स्वागत है आपका हमारा प्लेटफॉर्म पर। तो भाई आज का जो हमारा टॉपिक है ना, वह है आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है, आप आसानी से देखिए। तो लिखा हुआ है कोमल पदार्थ और इसके बाद है कठोर पदार्थ। तो यह जो वीडियो बन रहा है ना, बेसिकली रात में बन रहा है, तो इसलिए अगर मेरा आवाज़ अगर आपको सुनाई नहीं पड़ेगी तो थोड़ा सा मैनेज करना यार, ठीक है। तो आज का जो हमारा टॉपिक क्या है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कोमल पदार्थ और समझना क्या है कठोर पदार्थ। तो मैंने आपको यह वीडियो में सबसे पहले तो यह क्लियर करूँगा, अगर आपको वीडियो समझ नहीं आएगी तो आप वीडियो के नीचे कुछ भी लिखकर जा सकते हो। और हाँ दोस्तों, वीडियो को समझना और ना समझना सिर्फ आपके ऊपर निर्भर करता है। तो अगर मैं इस वीडियो में नहीं भी अगर बोलूँगा तो आप आसानी से समझ सकते हैं, क्योंकि मैं ऐसा pdf तैयार करवाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोमल पदार्थ एवं कठोर पदार्थ। तो गाइज सबसे पहले तो आप लोग को तो ये भी पता होना चाहिए कि यार पदार्थ आखिर होता क्या है, ये तो आप सबको पता होगा। देखिए पदार्थ समझने का एकदम शॉर्ट तरीका है। पदार्थ का वीडियो तो बेसिकली बना चुका हूँ, लेकिन पदार्थ को आप आसानी से समझिए। पदार्थ आखिर होता क्या है, बस आपको इतना बात याद रखना है कि जिसका भार हो, ठीक है। एक ही बात आपको याद रखना है कि यार जिसका भार हो ना, वे आपको पदार्थ है। आपके सामने कुछ भी है तो क्या उसका भार है? जी हाँ, भार है, तो वही तो है आपका पदार्थ। तो चलिए अब हम स्टार्ट कर लेते हैं कि कोमल पदार्थ आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिखा क्या हुआ है। तो इंग्लिश में अगर बात करें तो कोमल का होता है सॉफ्ट, ठीक है, और मटेरियल का मतलब पदार्थ। तो यार कोमल पदार्थ को इंग्लिश में क्या कहेंगे, soft material. और इसके बाद हम कह सकते हैं कठोर पदार्थ को क्या बोलेंगे, हार्ड मैट hard material, ठीक है। तो चलिए अब हम इसको समझते हैं बारी बारी से, पहले इसको समझेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और थोड़ी सी ना हम इसको कह सकते हैं पेन की कलर चेंज करते हैं। तो यहाँ पर आप देखें तो लिखा क्या हुआ है, कोमल पदार्थ, जिसको क्या कहते हैं, soft material, ठीक है। तो इसका जो definition है कुछ इस प्रकार की है। मैं आपको यहाँ पर बहुत ही मतलब बारीकी से समझाने का प्रयास किया हूँ, आप हो ही नहीं सकता है कि इस वीडियो से नहीं समझ पाएंगे। तो यहाँ पर आप देखिए कि लिखा क्या हुआ है कि जिसे आसानी से हाथों द्वारा दबाया जा सकता हो। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यार आपको तो इतना भी तो पता होगा ना कि यार हम जिसे हाथ से दबा सकते हैं उसको क्या कहते हैं, कोमल पदार्थ कहते हैं। तो गाइज अगर ये बात पता था तो यार वीडियो के नीचे ज़रूर लिखना। तो गाइज कोमल पदार्थ आपको समझ आई कि नहीं आई, कोमल पदार्थ हम किसको कहेंगे? तो यार सबसे पहले तो आपको इतना आसान याद रखनी है कि यार जिसको हम हाथ से नहीं दबाएंगे वह क्या है, वह क्या है। हम अगर किसी भी पदार्थ को हाथ से दम दबोच लेते हैं तो देखिए, अब कहने का मतलब ये नहीं कि यार हाथ से तो हम सब चीज़ को दबोच लेते हैं, अब वे नहीं।
हमारा कहने का मतलब ये है कि यार हाथों से जिसको हम दबा सकते हैं तो वे आपको क्या कहलाएगा, कोमल पदार्थ। तो अगर आप इसको देखना चाहते हैं कि कोमल पदार्थ में क्या-क्या चीज़ों को हम दबा सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए बहुत ही मतलब अरे यार आसानी बहुत है, आप यहाँ पर देखना। तो यहाँ पर आप देखो यार कि लिखा क्या हुआ है, गीली मिट्टी। तो यहाँ पर आप देखिए थोड़ी सी हम पेन की कॉलर, हम्म, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं गीली मिट्टी। गाइज हमारा जो गीली मिट्टी होता है उसको हम बहुत ही आसानी से उसको दबा सकते हैं, कैसा भी उसका बनावट दे सकते हैं, कैसा भी उसका हम साइज आकार मतलब उसका डिज़ाइन हम बना सकते हैं। और इसी प्रकार आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया हुआ है आटा। तो आटा यहाँ पर लिखा हुआ है, तो आटा भी क्या होता है, तो देखने को आपको मिलता होगा जब रोटी पकाने से पहले जब यहाँ पर महिलाएं अगर उसमें पानी डालती हैं तो वो क्या हो जाता है, एक प्रकार का एक क्या हो जाता है, कोमल पदार्थ हो जाता है। तो कोमल पदार्थ आपको ये बातें क्लियर हुआ कि नहीं हुआ। और कोमल पदार्थ और किसको कहेंगे, तो गीली चावल। यहाँ पर आप देख सकते हैं गीली चावल। अब बात आती है यार गीली चावल आप तो समझ ही रहे होंगे, अगर देहात में अगर आप जानते होंगे तो, जैसा कि अगर देहात नहीं, अगर कहीं भी अगर गलती से भात को हम यानी चावल को ज़्यादा अगर हम किसी को अगर अगर उष्मा दे दे तो वह क्या हो जाता है ना कि वह गीला हो जाता है, तो उसी को हम बोलते हैं गीली चावल, ठीक है। तो गीली चावल भी क्या होता है, एक सॉफ्ट होता है, यानी क्या कह सकते हैं वह कोमल होता है। तो कोमल हम किसको कहेंगे, जिसको हाथ से दबा सकते हैं। तो यहाँ पर हम हाथ से तो ये सबको दबा सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये सब में से क्या-क्या चीज़ों को दबा सकते हैं, तो यहाँ पर आप चौक को भी दबा सकते हैं। जैसे अगर हम कहीं पर लिख रहे हैं तो उसको घसीट कर क्या कर सकते हैं, उसको हम बगाड़ सकते हैं, चाप सकते हैं। और यहाँ पर रुई भी हम समझ सकते हैं, जो कि आप आसानी से हाथों के द्वारा दबा सकते हैं। और इसके बाद रबड़ भी हम दबा सकते हैं आसानी से, और इसके बाद और गुब्बारा भी, और इसके बाद इत्यादि, ठीक है। तो गाइस इसमें अगर आप रसगुल्ला रसगुल्ला देखते होंगे ना, तो वो भी एक क्या है, कोमल पदार्थ है, क्योंकि मैं जो मुँह में खाता हूँ ना तो कोमल चीज़ ही खाता हूँ, ठीक है। तो कोमल पदार्थ हम किसको कहेंगे, जिसको हम आसानी से हाथ से दबा सके, ठीक है। तो क्या आपको बात ये समझ आई? अगर आपको कोमल पदार्थ आ गई हो तो अब आप समझ सकते हैं कि हमारा कठोर पदार्थ क्या है। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि यार कठोर पदार्थ आखिर होता क्या है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कठोर पदार्थ की मैंने परिभाषा लिख चुकी है। तो सबसे पहले कठोर पदार्थ को इंग्लिश में क्या कहते हैं, hard material, ठीक है। तो hard material कहते हैं, तो इसका जो परिभाषा है कुछ इस प्रकार की है, जिसे हाथ से दबाने दबाने पर जल्दी वह दबता न हो। तो गाइज अगर हम कोई भी चीज़ को दबाते हैं तो हम थोड़ी ना जानते हैं कि यार वो कोमल है कि हार्ड है, ठीक है। दबाने के बाद ही पता चलता है कि यह जो मैटर था बहुत ही हार्ड था या कोमल था, ठीक है। तो यहाँ पर आपको समझना क्या है, तो कठोर पदार्थ।
तो यार समझना क्या है, तो कठोर पदार्थ, तो कठोर कठोर पदार्थ का जो परिभाषा है वह क्या है, तो जिसे हाथ से दबाना दबाया नहीं जा सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं किस किस चीज़ को दबाया नहीं जा सकता है। तो यहाँ पर आप देखिए, तो यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, तो हीरा, हीरा क्या है, तो गाइस हीरा हमारा क्या है, एक धातु है जो कि बहुत ही क्या होता है, कठोर होता है। तो हीरा हो गया, पत्थर हो गया और लकड़ी हो गया और इस्पात, और यहाँ पर मतलब डबल दोबारा लिखा चुकी है। और इसके बाद ईंट हो गया और सूखा मिट्टी इत्यादि। यार हम गीली मिट्टी को तो यार दबा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर सूखी मिट्टी को हम दबा नहीं सकते हैं। तो बस आपको ये आपको कोमल पदार्थ और हार्ड पदार्थ तो समझ आ चुकी होगी, यानी soft material, और इसके बाद कह सकते हैं hard material. तो ये दोनों अगर आपको समझ आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि छोटे चैनल को एक सब्सक्राइब की ज़रूरत होती है। तो चलिए मिलते हैं आपका भाई एक, एक और नेक्स्ट वीडियो में। बने रहिए, जुड़े रहिए। Bye bye, take care, best of luck.